Hello everyone, welcome back to Gtech poly. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम Hydraulics के chapter number 8 flow through open channels के सभी फॉर्मूले और इंपॉर्टेंट Numerical Questions डिस्कस करेंगे। ये पीडीएफ है और ये पीडीएफ मैंने आपको टेलीग्राम पर ऑलरेडी सेंड कर दिया था, तो इस पीडीएफ को आपको मैं एक बार समझा दे रहा हूँ जल्दी से, जिससे कि आपको रिवीजन में हेल्प हो सके और आप कल के एग्जाम में अच्छा अटैम्प्ट कर पाएँ। अगर इस चैप्टर से कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उसको कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें हम फॉर्मूले देख लेते हैं और इसमें हमारा पहला फॉर्मूला है खुले चैनल में प्रवाह के लिए सूत्र, यानी फॉर्मूले for flow through open channel. Flow through open channel के लिए फॉर्मूले आपके दो ही फॉर्मूले सबसे मेन हैं, एक तो है चेजी फार्मूला और दूसरा है मैनिंग फार्मूला। तो पहले हम चेजी फार्मूला समझ लेते हैं। इससे पिछले चैप्टर में चैप्टर नंबर 7 जो था, जिसमें हमने देखा था फ्लो थ्रू पाइप्स, उसमें भी हमने इस फॉर्मूले को पढ़ा था और यहाँ भी सेम फार्मूला है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। तो जस्ट आपको रिवाइज कर देते हैं। वहाँ मैंने आपको बताया था चेजी फॉर्मूले में जो वेग होता है, वेग v बराबर, वेग v बराबर होता है c under root M I. आप सबको याद होगा, ये फॉर्मूला आपको बताया गया था, ठीक है। अब यही फॉर्मूला यहाँ पर लिखा है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो यहाँ पर जो बॉक्स में लिखा हुआ है ये फॉर्मूला, इसको देखिए क्या लिखा है, b equal to under root two G upon F और अंडर रूट एम आई। और यहाँ पर अंडर रूट में जो टू जी अपॉन एफ लिखा है ना, ये चेजी कांस्टेंट सी की वैल्यू होती है, ठीक है, सी जो है, तो इसीलिए इसको हम बराबर में C under root M I बोल देते हैं। अब यहाँ पर कौन कौन सा टर्म क्या है ये भी समझ लीजिए। तो यहाँ पर ये जो एम होता है इसका नाम होता है द्रवीय मध्यमान गहराई, यानी Hydraulic मीन डेप्थ होती है, ये मीटर में ली जाती है। इसका फॉर्मूला होता है M equal to A upon P. A यहाँ पर क्रॉस सेक्शन एरिया होता है किसी भी चैनल का, और पी जो होता है भीगी परिमाप होती है, वेटेड पैरामीटर। उम्मीद है आप सबको ये पता होगा। जो बीच वाला पोर्शन है आप इसको स्किप कर दीजिएगा, ये जो बीच वाली लाइन है इसको पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है, मेन फॉर्मूला है और इसके टर्म। तो एम सभी समझ गए। अब आई आप लोग जानते हैं, आई होता है यहाँ पर स्लोप यानी ढाल होती है, और ये जो सी है इस सी का होता है नाम चेजी स्थिरांक यानी चेजी कांस्टेंट। यहाँ पर सी बराबर under root two G upon F था। अब इस सी के लिए दो फॉर्मूले होते हैं, इस सी के लिए अलग अलग दो फॉर्मूले होते हैं। देखिए सेम फॉर्मूला यहाँ भी लिख दिया है, लिखा है बॉक्स में, ये b equal to C under root M I, इसे चेजी सूत्र कहलाता है। और अगर हम इसकी हेल्प से, ये तो वेलोसिटी होगी, अगर हम डिस्चार्ज निकालें, क्यू, क्यू मतलब विसर्जन होता है हमारा डिस्चार्ज, तो डिस्चार्ज का फॉर्मूला आप सबने पढ़ा है, क्यू बराबर ए बी होता है, Q equal to A B होता है। तो ए यहाँ पर एरिया हो गया चैनल का, और वी वेग है जो ऊपर फॉर्मूला लिखा है, इस बी की जगह पर बी की वैल्यू रख दीजिए आप लोग, C under root M I, तो क्यू बराबर हो जाएगा A C under root M I. इतना सभी समझ पा रहे हैं, क्लियर है। अब आगे देखिए, इसके बाद जो जो मेन चीज़ें मैं वही समझा रहा हूँ आपको, टाइम बहुत कम है इसलिए। अब सी जो है यहाँ पर चेजी कांस्टेंट सी, इसके लिए इसके जो वैल्यू होगी उसको निकालने के लिए दो अलग अलग फॉर्मूले दिए गए थे। एक वेजिन ने दिया था फॉर्मूला, दूसरा कटर ने दिया था। तो ये सी के लिए होते हैं वेजिन और कटर के फॉर्मूले, सी मतलब चेजी कांस्टेंट के लिए, ठीक है। तो देखिए पहले देख लेते हैं वेजिन फार्मूला, फिर कटर देख लेंगे, कटर इक्वेशन। तो बेजिन फार्मूला जो होता है किसके लिए होता है, बेजिन ने अपने प्रयोगों के आधार पर सी के लिए निम्नलिखित सूत्र दिया, सी मतलब चेजी कांस्टेंट के लिए। तो सी बराबर होता है यहाँ पर, आ, एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव अपॉन में one point eight one plus K upon under root M. इसको दो तीन बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा। एक बार और देख लीजिए सही से, सी इक्वल टू एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव अपॉन में one point eight one plus K upon under root M I, याद रहेगा। हालांकि Numerical Questions में सी की वैल्यू ऑलरेडी देगा आपको, अगर नहीं देगा सी की वैल्यू तब आप इस वेजिन का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं और इसमें आपको के की वैल्यू और एम की वैल्यू निकालनी होगी। तो एम की वैल्यू तो आपको निकालनी होगी, एम बराबर आपको फॉर्मूला ऊपर बताया था अभी ए अपॉन पी होता है, इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। के की वैल्यू आपको क्वेश्चन में देगा। अब ये एम और के यहाँ पर क्या, तो एम जो होता है इसको हम द्रवीय मध्यमान गहराई कहते हैं, Hydraulic मीन डेप्थ, और जो के होता है ये कांस्टेंट होता है, इसको हम रूक्षता गुणांक कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ रफनेस। इतना सभी को क्लियर है ये चीज़, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अगर या तो सी की वैल्यू डायरेक्ट दे रखी होगी, अगर सी की वैल्यू नहीं देगा तो आपको इस के की वैल्यू दे रखी होगी, के की वैल्यू पुट कर देंगे, एम की वैल्यू ए अपॉन पी से निकाल के आप इजीली सी बता सकते हैं वेजिन फॉर्मूले से। समझ आ गया सभी को। अब कटर सूत्र देख लीजिए, कटर का फॉर्मूला, कटर ने भी चेजी कांस्टेंट के लिए सूत्र दिया था। प्राकृतिक नदियों या नहरों के लिए सी का मान ज्ञात करने के लिए कटर ने प्रयोगों के आधार पर आधार पर यह सूत्र दिया। इनका फॉर्मूला थोड़ा सा बड़ा है, इसको थोड़ा सही से देखिएगा आप लोग। इसमें लिखा हुआ है C equal to C equal to तेईस प्लस में zero point double zero one double five upon I plus one upon N, और फिर टोटल के अपॉन में लिखा हुआ है वन प्लस। अब ये जो वैल्यू है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक की ये जो वैल्यू थी, ये वाली ऊपर वाली ये वैल्यू, यही वैल्यू को फिर से रिपीट कर दिया है तेईस प्लस, यहाँ देख लीजिए आप ब्रैकेट में तेईस प्लस जीरो पॉइंट डबल जीरो एक सौ पचपन बट्टे आई, और इधर फिर ब्रैकेट के बाहर N upon under root M है। अब यहाँ पर तीन चीज़ें हैं इस फॉर्मूले में, क्या क्या, एक तो कैपिटल एन आ रहा है, स्मॉल आई है और स्मॉल एम है। तो आई और एम के नाम आप जानते हैं, कैपिटल एन का नाम सुन लीजिए। देखिए ये सभी वैल्यूज यहाँ लिखी है ना, इन सब के नाम यहाँ दे रखे हैं। एन जो है यहाँ पर एक कटर कांस्टेंट होता है, जैसे ऊपर के के था आपका वेजिन कांस्टेंट, ऐसे यहाँ पर एक कटर कांस्टेंट होता है एन। बाकी आई और एम के नाम आप जानते हैं, आई स्लोप होता है, एम आपका Hydraulic मीन डेप्थ होता है। बाकी सभी टर्म को यहाँ भी लिख के दिखा रखा है, जहाँ ए जो होगा वो चैनल की काट का क्षेत्रफल होता है, पी जो होता है भीगी परिमाप होता है, आई चैनल की ढाल होता है, बी जो <clears throat> वेग होता है माध्यमान वेग वो है, और एफ जो होता है घर्षण गुणांक होता है। हालांकि एफ अभी तक इन फॉर्मूला में आया नहीं था। तो सभी को समझ आ गया चेजी फॉर्मूला। मेन Numerical जो आएंगे आपको चेजी फॉर्मूले पर आएंगे। अगर टिप्पणी के रूप में आपसे पूछ लेता है वेजिन फॉर्मूला बताओ, तो आप इस वेजिन का फॉर्मूला लिख के आ जाइएगा, सी बराबर जो होता है। इसी तरह से कटर का सूत्र पूछे तो कटर वाला फॉर्मूला आप लिख के आ जाइएगा। क्लियर सभी को ये चीज़। अब अगला देखिए मैनिंग फार्मूला। अब ये जो चेजी फार्मूला और मैनिंग फार्मूला, इन दोनों में से एक फार्मूला हंड्रेड परसेंट आता है एग्जाम में, इन दोनों को अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा। हालांकि पूछे तो इनके डेरिवेशन भी जाते हैं, अगर आप लास्ट टाइम पर डेरिवेशन याद नहीं, नहीं भी कर पाते हैं तो इन फॉर्मूलों को आप लिख के आइएगा। इसके बारे में लिखिए किस चीज़ का फार्मूला है, इसके सभी टर्म के नाम लिख दीजिएगा यूनिट सहित। तो आपको अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन होगा मिनिमम दो तीन नंबर आपको मिल जाएंगे, स्किप नहीं करेंगे, मतलब आप कुछ ना कुछ लिख देंगे इसके बारे में, ठीक है।
देखिए अब समझ लेते हैं थोड़ा सा मैनिंग फार्मूला क्या होता है। खुली चैनल से प्रवाह के लिए मैनिंग ने प्रयोग पर आधारित निम्न सूत्र दिया। ये मैनिंग का फॉर्मूला है। मैनिंग ने भी किसके लिए फॉर्मूला दिया था? वेलोसिटी बी के लिए। जैसे चेजी ने बी बराबर बताया था, बी बराबर जो बताया था चेजी ने, वो क्या बताया था? बी बराबर C under root M I, ये बताया था किसने? चेजी ने। ये बी का फॉर्मूला दिया था। ऐसे ही मैनिंग ने बी का फॉर्मूला दिया, बी बराबर वन अपॉन एन रहता है और एम की पावर टू अपॉन थ्री और आई की पावर वन अपॉन टू होता है। इसको तीन बार बोलिए, इंपॉर्टेंट है। फिर से बोलिए एक बार और, बी बराबर one upon capital N, M की पावर टू अपॉन थ्री और आई की पावर वन अपॉन टू, ठीक है। एम पे पावर रहेगी टू अपॉन थ्री और आई पे पावर रहेगी वन अपॉन टू, बाकी आगे वन अपॉन एन रहेगा। याद हो जाएगा सभी को। एक बार आईज क्लोज करके फिर से बोलिए, B equal to one upon N, capital वाला एन, और एम की पावर टू अपॉन थ्री और आई की पावर वन अपॉन टू। क्लियर सभी को? यहाँ टर्म देख लीजिए, बी आपका वेग होता है मीटर पर सेकंड में, एम वही है Hydraulic मीन डेप्थ मीटर में, आई जो होता है स्लोप होता है, इसके बाद एन जो होता है इसका रूक्षता गुणांक होता है, ठीक है। समझ आ रहा है सभी को? जो आपने ऊपर देखा था ना कटर स्थिरांक, उसे भी कह सकते हैं आप यहाँ पर एन जो है वही है ये। इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ, अगर हमें इसकी हेल्प से डिस्चार्ज निकालना हो तो आप सबको पता है क्यू बराबर क्या होता है, ए इंटू बी होता है, ए इंटू बी। तो यहाँ पर ए तो एरिया हो गया और बी की वैल्यू पुट कर देंगे जो हमने ऊपर पढ़ी थी। बी की वैल्यू क्या थी, वन अपॉन एन थी, तो यहाँ पर ए यहाँ था तो ए अपॉन एन हो गया और एम की पावर टू अपॉन थ्री, आई की पावर वन अपॉन टू हो जाएगा। इससे डिस्चार्ज भी हम निकाल सकते हैं। क्लियर सभी को? ए जो होता है द्रव प्रवाह की काट का क्षेत्रफल होता है, मतलब जिस किसी भी सेक्शन में आपका लिक्विड फ्लो कर रहा है उस सेक्शन का एरिया होता है। ये सभी को समझ आया। अब देखिए ये कुछ फॉर्मूले हैं और इन पर Numerical पूछे जाते हैं। इस पीडीएफ में Numerical भी दे रखे हैं, उन्हें भी हम समझेंगे। सबसे पहले देख लीजिए सेकंड फार्मूला हमारा, अधिकतम मितव्ययी आयताकार काट, most economical rectangular section. Most economical rectangular section जो होता है, इसके लिए हमसे ऊपर जो डिस्चार्ज हमने निकाला ना, डिस्चार्ज या वेलोसिटी, वही पूछ लेता है सेम चेजी फॉर्मूले पे बेस्ड, तो वही हम यहाँ पर देख लेंगे। तो यहाँ पर हमें कौन सा सेक्शन बोला गया है, आयताकार। अब आयताकार सेक्शन आप सबने देखा है, जानते हैं अच्छे से आप। जैसे ये आपको दिखाई दे रही है आयत बना हुआ है कोई एक डायग्राम में, जिसकी जो चौड़ाई है, इसकी चौड़ाई बी है, चौड़ाई बी है और इसकी जो ऊंचाई है वो एच है। ये पूरा पानी से भरा हुआ है ऊपर तक, आप देख पा रहे होंगे पानी से या किसी भी लिक्विड से ऊपर तक भर दिया है यहाँ तक, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा इसके फॉर्मूले समझ लीजिए। फॉर्मूले में क्या लिखा है, एक आयताकार चैनल की काट जिसकी चौड़ाई बी तथा गहराई एच है, चित्र के अनुसार काट का क्षेत्रफल, इसका एरिया क्या होगा, एरिया हम जानते हैं आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, तो बी इंटू एच हो जाएगा इसका एरिया, ठीक है। इसके बाद इसकी भीगी परिमाप कितनी होगी, तो आपको दिखाई दे रहा है तीन पोर्शन भीगेंगे, एक तो इसका आधार बी भीग जाएगा और दोनों तरफ की ऊंचाई इधर की भी इधर की भी, तो B plus H plus H मतलब टू एच हो जाएगा, तो बी प्लस टू एच हो गया। यहाँ तक क्लियर सभी को। डिस्चार्ज के लिए हम चेजी फॉर्मूला लगा देंगे, क्यू बराबर ए बी होता है, तो ए और बी की वैल्यू चेजी फॉर्मूले में C under root M I होता है, ठीक है। तो A C under root M I Q का फॉर्मूला हो गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं।
और यहाँ पर नाम दे रखा है ए सी आई को कांस्टेंट मानकर अधिकतम विसर्जन के लिए एम का मान भी अधिकतम होना चाहिए। एम का मान क्यों अधिकतम होना चाहिए? क्योंकि यहाँ पर तीन वैल्यू तो कांस्टेंट कर दिया आपने, एरिया कांस्टेंट, सी कांस्टेंट और आई कांस्टेंट। अब बचा एम, तो एम ज़्यादा होगा तो क्यू ज़्यादा होगा, एम कम होगा तो क्यू कम होगा। तो इसीलिए यहाँ बोला गया है कि अगर ये तीनों वैल्यू कांस्टेंट कर देते हैं तो विसर्जन अगर हमें अधिकतम चाहिए तो उसके लिए एम की वैल्यू भी अधिकतम होनी चाहिए और एम बराबर हो जाएगा ए अपॉन पी। और एम अधिकतम कब आएगा? जब ये पी न्यूनतम आएगा, क्योंकि पी नीचे है तो पी की वैल्यू कम होगी तभी एम की वैल्यू अधिक होगी। तो कह सकते हैं इसलिए अधिकतम विसर्जन के लिए एम अधिकतम या फिर पी न्यूनतम होना चाहिए, ठीक है। तो बाकी फॉर्मूले थे सिर्फ और कुछ नहीं इसमें नया, बाकी पीछे वाले फॉर्मूले सेम टू सेम। आगे देख लीजिए अधिकतम मितव्ययी समलंबाकार काट मोस्ट इकोनॉमिकल ट्रिपेजॉइडल सेक्शन। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा तो मैं आपको थोड़ा यहाँ डायग्राम समझा देता हूँ। ट्रिपेजॉइडल तो सभी ने देखा है ना, जो समलंब चतुर्भुज होता है जिसकी एक भुजा छोटी होती है दूसरी भुजा ऐसे बड़ी होती है और ये इस तरह से ऐसे इंक्लाइंड प्लेस में ऐसे दिखाया जाता है इस तरह से, आप सबने देखा होगा। ये आधार होता है इसका, ये इसका बड़ी वाली भुजा होती है, दोनों समांतर होती हैं आपस में, ये इंक्लाइंड वाली साइड हो गई इधर वाली, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर भी यही दिखा रखा है। अगर बात करें इसके आधार की तो इसके आधार यहाँ से यहाँ तक है, ये वाला आपको दिखाई दे रहा है सभी को, ये इसकी चौड़ाई स्मॉल बी है। बात करें इसकी ऊंचाई की तो यहाँ से यहाँ तक जो ऊंचाई है इसकी, इस ऊंचाई को स्मॉल एच मान रखा है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके साइड वाली साइड, ये वाली जो साइड की, ये वाली, ये साइड और ये साइड, साइड वाली है, दिख रही है सभी को। तो ये जो साइड वाली साइड होती है ना, ये वाली, ये इसका स्लोप निर्धारित किया जाता है। तो इसका जो स्लोप लेते हैं वो लेते हैं हम, एक तो लेते हैं ऊर्ध्वाधर में और एन लेते हैं क्षैतिज में। मतलब अगर आप वर्टिकल डायरेक्शन में एक मीटर कह दो सेंटीमीटर, मतलब एक यूनिट अगर आप वर्टिकल चले हैं तो हॉरिजॉन्टल आपको एन चलना होगा, ये इसका स्लोप रहता है। तो हमने यहाँ पर कितने चले हैं वर्टिकल, आप देख पा रहे हैं बेटा, हम वर्टिकल यहाँ पर चले हैं कितना, एच। जब हम वर्टिकल एच चले हैं तो हॉरिजॉन्टल कितना चलेंगे, आपको बताया अगर वर्टिकल आप वन चलेंगे तो हॉरिजॉन्टल आपको एन चलना है, कितना चलना है, एन चलना है, समझ पा रहे हैं सभी। फिर से अगर आपको ऊर्ध्वाधर एक चलना है तो आप हॉरिजॉन्टल स्मॉल एन चलेंगे, ठीक है, स्मॉल एन, यहाँ तक क्लियर है। अगर आपने वर्टिकल एच चला है तो हॉरिजॉन्टल कितना चलेंगे, एन इंटू एच, यही तो चलेंगे। तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल जो चल रखा है हमने कितना है, एन इंटू एच है, वर्टिकल वाला कैपिटल एच था। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब मैं कहूँ इस साइड वाली भुजा की लंबाई कितनी होगी, तो ये आपको आधार पता है, ये ऊंचाई पता है, कर्ण आप निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। पाइथागोरस थ्योरम सभी को पता है। पाइथागोरस थ्योरम में क्या होता है, हमें अगर इसका ये ये जो कर्ण निकालना है यहाँ से यहाँ तक जो बीजी वाली लंबाई ये निकालनी है तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट में लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, लंब आपका एच है तो एच का स्क्वायर प्लस आधार क्या है, एन एच है, तो एन का स्क्वायर एच का स्क्वायर आ जाएगा ये। बोलिए क्लियर है सभी को। यहाँ से एच स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, रूट से बाहर आकर के एच हो जाएगा, तो एच अंडर रूट में एन स्क्वायर प्लस वन बचेगा जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो एच अंडर रूट में वन प्लस एन स्क्वायर बचेगा, ये वाला आपका, ये कह दीजिए या फिर ये वाली लंबाई जो तिरछी वाली लंबाई है। बोलिए क्लियर है इतना सभी को।
ये चीज़ सभी को समझ आ गई। तो यहाँ पर डायग्राम आप सबको समझ में आ गया होगा। ये अगर ऊपर देखा, ऊपर वाली चौड़ाई यहाँ से तक कितनी होगी, तो आपने देखा नीचे वाली चौड़ाई कितनी थी, स्मॉल बी थी, और ये वाली कितनी है आपकी, एन एच है। तो ये एन एच इधर भी होगा, और अगर आप यहाँ पर परपेंडिकुलर खींचें तो ये एन एच इस साइड भी होगा, यहाँ से यहाँ तक ये वाला, तो B plus two N H हो जाएगा। तो ऊपर वाली चौड़ाई कितनी है, बी प्लस टू एच है। डायग्राम पूरी तरह क्लियर है सभी को। अब फॉर्मूला देख लीजिए, फॉर्मूले में कुछ नहीं है, बस वही चीज़ आपको देखनी है। ए की वैल्यू क्या होगी, पी की वैल्यू क्या होगी, बस ए और पी आप याद कर लीजिए सभी के, बाकी सारे क्वेश्चन आपसे ऑटोमेटिक हो जाएंगे। Numerical Questions में ये हेल्प करेंगे। देखिएगा आप प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर डायग्राम के बारे में लिखा है, चित्र में एक समलंबाकार काट यानी ट्रिपेजॉइडल सेक्शन को दिखाया गया है। काट की तली की चौड़ाई बी है तथा गहराई एच है, और किनारे की भुजा की जो ढाल है, स्लोप है, वो वन ऊर्ध्वाधर में एन क्षैतिज है। तो यहाँ पर अगर हम एरिया की बात करें तो आप सबने पढ़ा होगा जो समलंब चतुर्भुज होता है उसका एरिया क्या होता है, समांतर चतुर्भुज का, या फिर आप इसको हाँ समलंब बोलेंगे, सॉरी समलंब चतुर्भुज का। तो दोनों समांतर भुजाओं का योगफल लेते हैं, आप सबको पता होगा, दोनों समांतर भुजाओं का योगफल गुणा इनके बीच की जो दूरी होती है ऊंचाई, उसका आधा कर देते हैं। तो दोनों समांतर भुजाओं को जोड़ दीजिए, ये बी है समांतर भुजा, छोटी वाली वी है ये वाली, ठीक है, और ऊपर कितनी है, टू एन एच है, समझ पा रहे हैं, बी है और ऊपर है sorry two B plus two N H. Clear है सभी को ये? तो यही हमने यहाँ कर रखा है, क्या बी ले लिया और प्लस में B plus two N H ऊपर वाली भुजा, दोनों समांतर भुजाओं का योग कर दिया और जो बीच की दूरी होती है उसका आधा करते हैं एच बाई टू। तो यहाँ पर समझ आ गया सभी को एरिया का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एच बाई टू, ठीक है, और दोनों समांतर भुजाओं का योगफल B plus B plus two N H. Clear सभी को? अब यहाँ से क्या किया, यहाँ से ऊपर से आप देख पा रहे होंगे बी और बी मिलकर टू बी हो गया। अगर आप इसको सही से देखेंगे थोड़ा तो यहाँ पर बी और बी जुड़ करके टू बी हो जाएगा और ये टू एन एच है, तो ऊपर से टू कॉमन लेंगे तो टू और टू कट जाएगा ऊपर नीचे, यहाँ एच बचा, यहाँ बी प्लस एन एच बचेगा। तो ये एरिया का फॉर्मूला हो गया H B plus N H. याद रखिएगा ट्रिपेजॉइडल सेक्शन के लिए एरिया कितना आता है हमारे यहाँ पर, एन और ब्रैकेट में बी प्लस एन एच आता है। क्लियर, ये यूज होगा Numerical में। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ से हम बी निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। पहले इस एच को इस साइड लाओ तो ए अपॉन एच आ जाएगा, इसके बाद फिर माइनस में इधर एन एच आ जाएगा, समझ पा रहे हैं? तो बी बराबर आ गया A upon H minus N H. यहाँ तक क्लियर, हमें बी मिल गया तो हम यहाँ से बी की परिमाप बता सकते हैं। अगर हमें इसकी भीगी परिमाप बतानी हो तो आप खुद बताओ कौन कौन सा पोर्शन भीगा होगा इसका। एक तो इसकी आधार वाली चौड़ाई भीगी होगी और इसकी जो तिरछी वाली लंबाई है ना, ये वाली और ये वाली, ये भीगी होगी अगर इसमें पूरे में पानी भरा हो तो। तो नीचे वाली चौड़ाई कितनी थी हमारी, ये बी थी। इसके बाद जो साइड वाली लंबाई कितनी है, H under root one plus N square. तो H under root one plus N square, एक इधर वाला और एक इधर वाला, तो क्या हो गया two H under root one plus N square हो गया। तो पी बराबर आ गया B plus two H under root one plus N square. यहाँ तक सभी को समझ आया? तो एरिया का फॉर्मूला और पी का फॉर्मूला आप लोग इसे रट लीजिए अच्छे से, इस पर बहुत क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, ठीक। इसके बाद क्यू बराबर हमें पता है ए एन टू बी होता है और बी हम यहाँ पर चेज, चेजी फॉर्मूला वाला रख देंगे C under root M I, तो क्यू बराबर क्या आ जाएगा, A C under root M I आ जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर नीचे इन्होंने एम की वैल्यू लिख के दिखा रखी है और कोई नया काम नहीं किया, एम की जगह ए अपॉन पी लिख दिया है बस। तो A C under root A upon P into I हो गया और कोई नया काम नहीं है, ठीक है। सभी को समझ आ गया। इसी तरह यहाँ पर हम बता सकते हैं अगर डिस्चार्ज ज़्यादा चाहिए हमें तो ये पी की वैल्यू कम होनी चाहिए क्योंकि पी अपॉन में है, तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। ए सी आई अगर कांस्टेंट कर दें तो अधिकतम विसर्जन के लिए पी पी न्यूनतम होना चाहिए। तो ये सब फॉर्मूले थे आपके इसमें, चेजी फार्मूला, मैनिंग फार्मूला। अगर आपको ये सब फॉर्मूले समझ आ गए हों तो हम इनके न्यूमेरिकल देख लेते हैं। चेजी फार्मूला क्लियर हो गया सभी को ये, ठीक है। क्या था, बी बराबर C under root M I. इसके बाद चेजी के जो सी होता है, इस चेजी कांस्टेंट, इसकी दोनों वैल्यू निकालने के फॉर्मूले हो गए, बेजिन फार्मूला हो गया आपका और कटर फार्मूला हो गया, ठीक है। इसके बाद हमने मैनिंग फार्मूला देख लिया, इसके बाद फिर हमने आयताकार सेक्शन देख लिया, इसके बाद फिर हमने देखा समलंबाकार सेक्शन, ठीक है। अब देख लेते हैं इसके Numerical Questions. तो सबसे पहला जो Numerical Questions है इसको रीड कीजिए आप। इसमें लिखा है तीन मीटर गहराई और चार मीटर चौड़ाई चैनल में से विसर्जन ज्ञात करना है। चैनल का अनुदैर्ध्य ढाल जो है, आई की वैल्यू दे दी यहाँ पर कितनी है, एक हज़ार में वन है। एक हज़ार में वन का मतलब है वन अगर आप वर्टिकल चल रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल एक हज़ार चलेंगे, मतलब एन की वैल्यू यहाँ पर एक हज़ार हो गई। सभी को समझ आ रहा है ये चीज़, क्लियर है सभी को ये चीज़। और चेजी कांस्टेंट जो सी बराबर साठ दे रखा है, मैंने पहले ही कहा था क्वेश्चन में आपको सी ऑलरेडी दिया जाएगा, इसमें आपको परेशान नहीं होना बिल्कुल भी, ठीक है। अब क्वेश्चन में देखिए ध्यान से आपको क्या क्या दे दिया। अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर तो आपको बी दे रखा है, सॉरी गहराई दे रखा मतलब एच दे दिया, चार मीटर चौड़ा है मतलब बी दे दिया, तो बी और एस से गुणा करके एरिया मिल जाएगा हमें, एरिया निकाल दिया। इसके बाद हमें यहाँ पर ढाल दे रखी है एक हज़ार में वन, तो यहाँ पर आई मिल जाएगा वन अपॉन एक हज़ार। इसके बाद सी की वैल्यू दे रखी है हमें, सी बराबर कितना साठ है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। पहले हम बी की परिमाप का फॉर्मूला लगाएंगे। अब चूंकि ये सेक्शन आयताकार है, चौड़ाई और गहराई दे रखी है, और आयताकार सेक्शन आपका इस तरह से होता है, जिसकी चौड़ाई बी होती है, ये ऊंचाई एच होती है, इधर भी ऊंचाई एच और इधर भी ऊंचाई एच। तो इसका बी की परिमाप क्या आती है, B plus two H, B plus two H. यहाँ हमने बी और एच की वैल्यू पुट कर दी, एच की वैल्यू तीन थी, बी की वैल्यू चार थी, तो क्या आ गया चार प्लस में दो गुणा तीन यानी दस मीटर आ गया पी। पी मिल गया, ए मिल गया, आई मिल गया, तीनों वैल्यू मिल गई। एम हमें निकालना है तो ए अपॉन पी होता है, ए अपॉन पी हमने वैल्यू पुट कर दी यहाँ पर, यहाँ आ गया एम की वैल्यू। यहाँ तक क्लियर सभी को। इसके बाद चेजी फॉर्मूला लगा दीजिए आप विसर्जन वाला, क्यू बराबर ए बी होता है और चेजी फॉर्मूले में भी होता है आपका C under root M I, तो A C under root M I आ गया। सभी की वैल्यूज हमारे पास ऑलरेडी है, पुट कर दिया, आंसर आ गया। बोलिए क्लियर है सभी को? ये सिंपल क्वेश्चन था, उम्मीद आप सबको समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए सेकंड क्वेश्चन लिखा है यहाँ पर, एक समलंबाकार काट की चैनल में इतना विसर्जन हो रहा है कि इसकी तली की चौड़ाई प्रवाह की गहराई के दुगनी है, मतलब चौड़ाई गहराई की दुगनी है, बी बराबर टू डी दे रखा है, ठीक। इसके बाद बोला है बहते हुए पानी का माध्यमान वेग एक मीटर पर सेकंड है, यानी वी की वैल्यू दे दी यहाँ पर। आगे बोला चैनल के साइड का ढाल, साइड का ढाल मतलब साइड स्लोप दे रखा है, दो हॉरिजॉन्टल में एक वर्टिकल है, यानी कि दो हॉरिजॉन्टल में हॉरिजॉन्टल वाली वैल्यू जो होती है हमारी एन की वैल्यू होती है, स्मॉल एन की वैल्यू, तो एन बराबर दो दे दिया यहाँ पर। और आगे बोला तली का ढाल यानी आई बराबर एक बट्टे बत्तीस सौ दे रखा है, तो विसर्जन क्यू आपको ज्ञात करना है सबसे पहली चीज़। और दूसरी चीज़ यहाँ पर चेजी कांस्टेंट सी का मान दे रखा है पचपन है। अब यहाँ आप ये देखिए आपको दे क्या रखा है क्वेश्चन में, आपको बोला है ट्रिपेजोइडल सेक्शन, कैसा समलंबाकार काट है। और समलंबाकार काट के लिए हमने अभी ऊपर जो फॉर्मूले देखे थे, कौन कौन से फॉर्मूले, एक तो पी का फॉर्मूला और दूसरा ए का फॉर्मूला। सिर्फ आपको ये दो फॉर्मूले याद रखने हैं, बाकी सारे फॉर्मूले पुराने ही हैं, ठीक है। सबसे पहले आप ये देख लो वैल्यू क्या क्या दे रखी है आपको। तो आपने क्वेश्चन को सही से पढ़ा तो इसमें दे रखा चौड़ाई गहराई की दुगनी है, यानी बी बराबर टू डी दे दिया, ठीक। क्षैतिज वाली वैल्यू एन की होती है, एन बराबर आपको टू दे रखा है। इसके अलावा वी दे रखा है वन मीटर पर सेकंड, वी दे दिया, ठीक है। बाकी और आपको आई की वैल्यू दे दी एक बट्टे बत्तीस सौ। क्यू निकालना है। सबसे पहली चीज़ आपको क्या बताया था, इसमें जो हमारी साइड वाली भुजा की लंबाई होती है, हालांकि इन्होंने अलग अलग निकाल के दिखा रहा है, आप डायरेक्ट पी बराबर लगाइएगा फॉर्मूला। आपको पी क्या बताया था, जो आपका ये समलंब चतुर्भुज बनता है इस तरह का शेप का होता है ऐसा, ठीक है, ऐसा। तो इसकी आधार वाली चौड़ाई कितनी थी, बी थी। ये तिरछी वाली जो थी, तिरछी वाली ये कितनी बताई थी आपको, एच लिखी थी और अंडर रूट में वन प्लस एन स्क्वायर लिखी थी, ये तो लिखी थी। अब यहाँ पर एच की जगह पर यहाँ पर डी ले रखा है, क्या हो जाएगा B plus D under root one plus N square. अब एक तो ये हो गया D under root one plus N square, एक इस साइड वाला रहेगा, दो हो जाएंगे ना ये। तो यहाँ पर लिख दिया पी बराबर B plus two D under root one plus N square. यहाँ तक सभी को क्लियर है ये चीज़। अब यहाँ पर वैल्यूज पुट कर दिया, यहाँ पर देखिए बी और जो आपका डी है, ये डी की जगह कितना दे रखा था आपको, यहाँ बी बराबर टू डी दे रखा है बेटा, बी बराबर कितना टू डी, तो बी की जगह टू डी रखा हमने, और ये two D one plus N square जो है ना रूट में, इसकी वैल्यू ऊपर यहाँ निकाल के दिखा रखी है, D under root one plus N square की जो वैल्यू आई थी, वैल्यू रखने पर two point two four D आई थी, ठीक है, डी आ गया निकल के ये। इसके बाद यहाँ पर जब इस वैल्यू को पुट कर दिया, किस वैल्यू को, इस इसकी वैल्यू को यहाँ पर रख दिया, तो कितना हो जाएगा, ये बी की जगह टू डी रख दिया और टू इंटू में ये वाली वैल्यू ये आ गई यहाँ, ठीक है। सभी को समझ आ रहा है ये चीज़। तो यहाँ पर वैल्यू रखने के बाद इसको पूरा सॉल्व किया तो पी बराबर आ गया हमारा निकल के यहाँ से पी बराबर six point four eight D. यहाँ तक किसी कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद पी का फॉर्मूला, दूसरा फिर एरिया का फॉर्मूला, आपको दो ही वैल्यू मैंने बताई थी, एक तो पी याद रखना आपको, दूसरा एरिया। एरिया का फॉर्मूला क्या बताया था आपको, एरिया बताया था इसकी जो ऊंचाई होती है या फिर गहराई कह दो डी अंडर रूट में बी प्लस एन डी, ठीक है। बस एच की जगह डी लिया गया यहाँ पर और कोई चेंज नहीं है। अब बी की जगह टू डी रखना तो बी की जगह हमने टू डी रख दिया, डी कॉमन ले लेना यहाँ से तो डी स्क्वायर हो जाएगा, और एन की जगह पर दो रखेंगे तो टू प्लस टू हो गया, यानी फोर डी स्क्वायर आ गया ए की वैल्यू। ए पता चल गया, ठीक है, ए पता चल गया और पी पता चल गया, ये पी की वैल्यू है और ये वाली ए की वैल्यू है। अब एम निकाल दो ए अपॉन पी से, एम निकाला ए अपॉन पी से तो एम की वैल्यू ये आ गई निकल के, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। आई की वैल्यू एक बट्टे बत्तीस सौ क्वेश्चन में दे रखी थी। अब हमें बी बराबर फॉर्मूला पता है, बी बराबर क्या होता है, C under root M I होता है, जे जी फॉर्मूला। तो यहाँ पर सी की वैल्यू पचपन क्वेश्चन में दी थी, एम की वैल्यू जो हमने अभी निकाली ऊपर ये देख सकते हैं आप, एम की जगह पुट कर दी, आई की वैल्यू जो है एक बट्टे बत्तीस सौ थी। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, बी की जगह आपको एक मीटर पर सेकंड क्वेश्चन में दिया था, यहाँ से हम डी कैलकुलेट कर सकते हैं। हमने इसको कैलकुलेट किया और हमारे यहाँ से डी की वैल्यू मिल गई। और जब डी की वैल्यू मिल गई तो एरिया की जो वैल्यू ऊपर आई थी उसमें डी की जगह पर डी की वैल्यू रख दो। आपने देखा था एरिया की वैल्यू फोर डी स्क्वायर आ रही थी, इसमें डी के प्लेस पर डी की वैल्यू रखेंगे आप तो यहाँ से आपको एरिया मिल जाएगा ग्यारह पॉइंट सात मीटर, कोई दिक्कत नहीं। क्यू बराबर ए बी होता है तो हमारा क्या क्या की वैल्यू, ए की वैल्यू पता है हमें, बी की वैल्यू पता है, तो एरिया आपने ये निकाल लिया, इसको रख दिया, बी की वैल्यू क्वेश्चन में एक दे रखी थी, दोनों का गुणा किया, इतने मीटर क्यूब पर सेकंड में क्यू आ गया निकल के। उम्मीद है समझ आया होगा आपको। कुछ नहीं है, सिर्फ ए और पी के फॉर्मूले अगर आपको याद हो तो आप इजीली कर पाएंगे। अभी और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक, देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तीसरा क्वेश्चन, ये भी पूछा गया यूपी राजस्थान दोनों एग्जाम में। गहराई को स्थिर रखकर ढाल को दुगना करने पर ज्ञात कीजिए कि एक चैनल से विसर्जन किस अनुपात में होगा। यहाँ क्या बोला, गहराई को तो कांस्टेंट मान लीजिए और जो ढाल है ना उसको दुगना करने पर, तो सबसे पहले बिना दुगना किए हुए निकालिए आप वैल्यू को। देखिए लिखा चेजी सूत्र से विसर्जन क्यू बराबर A C under root M I होता है, ये हमें पता है अच्छे से। अब बोला यदि गहराई को तो कांस्टेंट रखें, डी में कोई चेंज नहीं करना आपको, आई की वैल्यू आप दुगना कर रहे हैं, जब आई की वैल्यू दुगना करेंगे तो क्यू बराबर फॉर्मूला हो जाएगा A C under root M into में टू आई, आई की जगह पर टू आई हो जाएगा। यहाँ तो कोई कैसी भी दिक्कत नहीं। अब दोनों का अनुपात निकाल दीजिए, अनुपात पूछा तो मतलब डिवाइड कर देना है। हमने इसकी वैल्यू को इससे डिवाइड किया क्योंकि हमें यहाँ पर क्या बोला था क्वेश्चन में, अगर आप सही से देखेंगे तो क्वेश्चन में बोला तो चैनल से विसर्जन किस अनुपात में बदलेगा, यानी कि गहराई को स्थिर रखकर ढाल को दुगना करने पर, जब ढाल को दुगना किया गया तब आपको बताना है इसका जो विसर्जन है वो किस प्रकार से बदलेगा। तो इसलिए हमें दुगना करने वाले विसर्जन को ऊपर लेना है और नीचे लेना है ओरिजिनल वाले को, पहले वाले को। तो इनको दोनों को हमने डिवाइड किया, यहाँ से हमने रेशियो निकाल दिया, अंडर रूट टू आया था निकल के, ठीक है। अंडर रूट टू की वैल्यू रख दी, वन पॉइंट फोर वन फोर होती है, कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब सेकंड क्वेश्चन समझ लीजिए, सेकंड वाला, इसी का सेकंड पार्ट। इसका सेकंड पार्ट है क्या, एक आयताकार चैनल 1.5 मीटर गहरा है, मतलब बी या एच की वैल्यू कह सकते हैं आप, डी या एच की वैल्यू एच दे दिया आपको, बी चौड़ाई दे दी आपको कितनी है, तीन मीटर है, ठीक है। बी और डी दे दिया, यहाँ से एरिया इजीली मिल जाएगा हमें। तो यहाँ से देखो ए की वैल्यू निकालनी हो तो दोनों का गुणा कर दीजिएगा, बी इंटू एच या बी इंटू डी कह दीजिए एरिया। पी निकालना है पी, तो आधार वाला तो सिंगल रखते हैं और ऊंचाई वाला दुगना कर देते हैं वेटेड पैरामीटर में, तीन साइड भीगती हैं इसकी। तो इन दोनों की जगह आप बी और एच की वैल्यू रख देंगे, ये वाली रख करके ए और पी मिल जाएगा। ए और पी मिल गया, सी की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, आई की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है, क्यू निकालना है, बहुत सिंपल है, आराम से बता सकते हैं। देखिए क्यू बराबर फॉर्मूला होता है A C under root M I, area C under root M I, नहीं ये तो पहला पार्ट था, पार्ट टू यहाँ से देखिए, यहाँ से आ गया पार्ट टू। हमने एरिया का फॉर्मूला लगा दिया, कौन सा, बी और एच की वैल्यू रख करके पी निकाल दिया, बी प्लस टू एच लगा करके, इसके बाद एम निकाल दिया ए अपॉन पी से, आई क्वेश्चन में दे रखा था, क्यू बराबर A C under root M I लगाया, सारी वैल्यूज हैं आराम से पुट कर देंगे। पीडीएफ आपको दिया गया टेलीग्राम पर, वहाँ से आप अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। अब लास्ट टाइम आपका टाइम बचाने के लिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ इसमें। आगे अगला क्वेश्चन हमारा, तीस सेंटीमीटर व्यास के पाइप द्वारा पानी प्रवाहित होता है, यदि पाइप का ढाल चार सौ में एक है तो पाइप के आधा भरे हुए प्रवाहित होने वाले विसर्जन कितना होगा, सी बराबर पैंतालीस है। इस बार ध्यान रखना आधा भरा हुआ है, आधा भरा है तो हाफ हो जाएगा आपका एरिया, एरिया भी हाफ हो जाएगा, वेटेड पैरामीटर भी हाफ हो जाएगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, बाकी फॉर्मूले सब सेम रहेंगे, क्योंकि अगर पाइप आधा भरा हुआ तो एरिया भी हम उतने पोर्शन का ही लेते हैं जितने में पानी फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो तीस सेंटीमीटर व्यास के पाइप, अगर तीस सेंटीमीटर डाया है तो मीटर में जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा। अगर हम इसका एरिया बताएंगे तो हमें बताना है पाइप में पानी की काट का क्षेत्रफल, पानी आपका आधे पाइप भर के चल रहा है तो एक बट्टे दो हो जाएगा, pi by four D square area का फॉर्मूला होता है, इसका आधा कर देंगे। डी की वैल्यू पुट करके हमने एरिया निकाला, ये आ गया एरिया, ठीक है, समझ आ गया सभी को एरिया। इसके बाद पी निकालेंगे, पी एक्चुअल में अगर कोई क्रॉस सेक्शन हमारा सर्कुलर हो तो उस केस में इसकी परिधि के बराबर होता है पी पाई डी, लेकिन ये आधा भरा हुआ था पाइप पानी से तो इसलिए पाई डी का आधा कर देंगे, पाई डी बाई टू। यहाँ पर वैल्यूज पुट की, डी की वैल्यू पॉइंट थ्री, तो हमने पी निकाल दिया, ए और पी दोनों मिल गया, ए और पी मिल गया तो एम निकाल दीजिए।
ए और पी मिलते ही एम निकाल दिया, एम हमारा ए अपॉन पी होता है, यहाँ पुट कर दिया, ठीक। आई की वैल्यू आई बराबर क्वेश्चन में दे रखा था ये, क्यू बराबर A C under root M I होता है, सारी वैल्यूज को पुट करेंगे इजीली हमें आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? बस मैं आपको बता दूं दो ही तरह के आपको चैनल देगा इसमें, एक तो आपके लिए आयताकार चैनल दे रखा होगा इस तरह का, जिसमें बी ये होगा आपका, एच ये होगा। दूसरा आपका ट्रिपेजॉइडल दे रखा होगा इस तरह का, जिसमें ये बी होगा और ये जो होता है आपका ये एच रहता है और अंडर रूट के अंदर एन स्क्वायर प्लस वन या वन प्लस एन स्क्वायर रहता है, ठीक है। ये ये बस इतना ध्यान रखना है। तो इसमें आपको अगर एरिया निकालना हो तो इसका एरिया बी इंटू एच होता है, किसका, इस वाले का एरिया बी इंटू एच होता है, और बी की परिमाप पी बराबर बी प्लस टू एच होती है। इसकी बात करें तो इसका एरिया जस्ट अभी आपको बताया था, दोनों समांतर भुजाओं को जोड़ते हैं, एक तो बी हो गया प्लस में ऊपर वाला जो रहता है बी प्लस एन डी ये वाला, और इंटू में इसकी गहराई का आधा कर देते हैं डी बाई टू, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ से आप बी प्लस बी मिलकर टू टू बी हो जाता है, और ये बेटा ये भी two D two N D रहता है, तो आप ऊपर से टू कॉमन लेते हैं तो आपको बचता है B plus N D into में डी, ये बचता है सिर्फ, इतना से ध्यान रखिएगा आप, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूला अगर आपको याद हो जाएंगे आप इजीली कर पाएंगे कोई भी क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन समझिए अब, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं, दो क्वेश्चन बचे हैं सिर्फ, इनको समझ लीजिए। एक क्वेश्चन आपका ये वाला लिखा है, एक मिट्टी की, एक मिट्टी की नहर समलंबाकार काट की है, कैसी है, ट्रिपेजॉइडल है। अब ध्यान से देखना वैल्यू क्या क्या पता है आपको, चौड़ाई बी की वैल्यू पता है, जिसके किनारे किनारे दे रखा है आपको एक बट्टे दो क्षैतिज है और एक ऊर्ध्वाधर है, तो एक बट्टे दो क्षैतिज है मतलब एन की वैल्यू आपको एक बट्टे दो दे दी, क्षैतिज वाली वैल्यू स्मॉल एन की होती है, ध्यान रखना, ठीक है। आगे बोला है नहर में 10 मीटर क्यूब पर सेकंड यानी क्यूमैक बोलते हैं इसको, पानी प्रवाहित है, यानी ये, ये आपको क्यू की वैल्यू दे रखी है बेटा, क्यू की वैल्यू। पानी की गहराई 1.5 मीटर है, डी कह दो या एच कह दो, एच की वैल्यू हो गई। तल का जो ढलान है वो ज्ञात करना है, ढलान मतलब आपको आई की वैल्यू निकालनी है, और चेजी सूत्र में जो आपका चेजी कांस्टेंट है वो सी बराबर 50 दे रखा है। सारी वैल्यूज को अच्छे से आप लिखिएगा, क्या क्या दिया आप फॉर्मूले में पुट करते हैं हम, ठीक। सबसे पहले हमने यहाँ पर निकाला किनारे की यानी साइड वाली लंबाई, साइड वाली लंबाई का फॉर्मूला जस्ट अभी मैंने आपको बताया था, अगर कोई भी ऐसे ट्रिपेजॉइडल सेक्शन हो मैंने लिखा था एच लिखा था और अंडर रूट में वन प्लस एन स्क्वायर ये लिखा था ना, तो एच की जगह हम डी बोल सकते हैं, तो यहाँ पर लिखा है डी अंडर रूट में वन प्लस एन स्क्वायर, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं किसी को। डी की वैल्यू एन की वैल्यू दोनों क्वेश्चन में आपको दे रखी है, एन की वैल्यू ये है, एन की वैल्यू ये है, और इसकी गहराई कितनी है, आ, इसमें बोला है तल की चौड़ाई छः मीटर है, गहराई क्वेश्चन में कितनी दे रखी है बेटा, गहराई डेढ़ मीटर ही रहा इधर, ठीक है, डेढ़ मीटर है। तो यहाँ पर हमने डी की और एन की वैल्यू पुट कर दी, इजीली हमें क्या मिल गया, साइड वाली, साइड वाली जो हमारी चौड़ाई होती है वाली लंबाई ये मिल गई, वाली साइड वाली है ये, ठीक है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब पी बराबर फॉर्मूला लगा दिया हमने, पी बराबर क्या होता है, बी प्लस दोनों साइड वाली लंबाई, ठीक। यहाँ पर हमने वैल्यू पुट की, बी की वैल्यू आपको छः मीटर दे रखी थी, टू इंटू में इस साइड वाली लंबाई हमारी ये निकल के आई थी one point one point six eight, इन दोनों को सॉल्व किया, ये आ गया यहाँ तक, पी निकल गया। इसके बाद एरिया का फॉर्मूला लगा दिया, एरिया का फॉर्मूला डी ब्रैकेट में B plus N D, इन दो फॉर्मूला को रट लीजिएगा ट्रिपोजॉइडल सेक्शन के लिए, पी और ए का फॉर्मूला आप इजीली सारे क्वेश्चंस कर पाएंगे। पी मिल गया, ए मिल गया, वैल्यू रखने पर एम निकाल दिया, ए अपॉन पी से क्यू बराबर, क्यू बराबर फॉर्मूला लगा दिया A C under root M I. Q की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, एरिया आप निकाल चुके, इसके बाद सी की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी थी। अब अंडर रूट में एम आई है, एम की वैल्यू रख दी, आई आपको कैलकुलेट करना है, यहाँ से आप इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे। आप पहले इसको इस, इस वाली वैल्यू को, ये जो वैल्यू आपको दिखाई दे रही है ये वैल्यू, इसको ले जाइए इस साइड, अपॉन में आ जाएगा इधर आकर के ये वैल्यू, ठीक। उसके बाद फिर दोनों साइड का स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा और आई के साथ जो वैल्यू अपॉन में आ जाएगी। आप सॉल्व कर लेंगे कैलकुलेशन है जस्ट, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन और देख लीजिए आप लोग, एक और क्वेश्चन लास्ट ये, छः मीटर चौड़ी यानी बी दे दिया, इसके बाद आयताकार, बहुत सिंपल आयताकार दिया है तो चैनल सोलह सौ में एक के ढलान पर बनाई गई है जिसमें तीन मीटर गहराई तक पानी बहता है। यदि गहराई दुगना कर दी जाए तो विसर्जन में कितने परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। मैनिंग सूत्र का प्रयोग करना है। इस बार हमने मैनिंग फार्मूला पढ़ा था ना, उस पर क्वेश्चन आ गया ये वाला। अब देखिए सबसे पहली चीज़ यहाँ दो केस दे दिए, कह रहा गहराई दुगनी कर दी जाए तो गहराई दुगनी करने से पहली स्थिति देखिए आप, पहली स्थिति में, पहली स्थिति में प्रवाह की काट का क्षेत्रफल क्या होगा। अब चूंकि आयताकार काट है तो बी इंटू एच कर देंगे या बी इंटू डी, चौड़ाई और गहराई का गुणा करके ए निकाल दिया। पी का फॉर्मूला क्या होता है, पी बराबर चौड़ाई और दोनों ऊंचाई को जोड़ते हैं, तो बी प्लस टू एच से हमने पी निकाल दिया। इसके बाद एम निकाला दोनों का डिवाइड करके ए अपॉन पी से, तो ये पहले केस में आ रहा था इसलिए वन वन लगा दिया सबके साथ, ठीक। आई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दे रखी थी, ये देख रही है आपको सोलह सौ में एक है तो एक बट्टे सोलह सौ हो गया, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद बी का फॉर्मूला हमने मैनिंग वाला लगा दिया, मैनिंग फॉर्मूला पढ़ा था ना, वन अपॉन एन होता है, एम पे पावर टू बाई थ्री, आई पे पावर वन बाई टू होती है। तो पहली कंडीशन में हम आई और एम वाली वैल्यू पुट कर देंगे इसमें, एम की वैल्यू और आई की वैल्यू, और हमें यहाँ से एन की वैल्यू, ये एन की फॉर्म में आपको क्यू वन का फॉर्मूला मिल जाएगा एन के पदों में। कैपिटल एन की कोई वैल्यू आपको देनी रखी तो आपको रखनी भी नहीं है, ठीक है। वी वन हमने यहाँ निकाल दिया था, ये वाला बी वन निकलते हमने क्यू वन लगा दिया ए वन बी वन से और ये वैल्यू बता दी। इसके बाद देखिए दूसरी स्थिति, दूसरी स्थिति में क्या दुगना कर दिया, किसको दुगना किया है आप एक बार फिर से क्वेश्चन को रीड कर सकते हैं। यहाँ पर जो दुगना किया गया है वो किया है गहराई को दुगना, डी की वैल्यू डबल करनी है, बाकी सब सेम रखना है। तो एरिया क्या मिल जाएगा, डबल कर दीजिएगा, डी की वैल्यू डबल की गई है यहाँ पर, पी की वैल्यू क्या मिल जाएगी, डी की वैल्यू डबल कर दीजिएगा, ठीक है। तो डी डबल करने का मतलब क्या, पहले तीन था छः हो जाएगा, ठीक है। तो बी प्लस टू एच होता है तो या टू डी होता है तो बी प्लस टू इंटू छः हो गया, यहाँ पर अठारह आ गया, समझ पा रहे हैं, यहाँ लिखा है ये वाला, तो बी प्लस में टू इंटू डी की वैल्यू दुगनी कर दी है छः इस तरह से, तो ये आ गया। ए टू पी टू दोनों का डिवाइड कर देंगे, एम टू मिल जाएगा। अब इसके बाद आई की वैल्यू तो आपको वही रखनी है सेम टू सेम, उसमें कोई बदलाव नहीं करना। यहाँ पर हमने वैल्यू पुट की, बी टू निकाल दिया एन के पदों में, बी टू निकालने के बाद क्यू निकाला ए इंटू बी टू से, इसके बाद हमें एन के पदों में ये मिल गया, तो हम अब दोनों का डिवाइड कर देंगे। क्यू वन ऊपर निकाल चुके थे, क्यू टू ये नहीं, परसेंटेज वृद्धि पूछिए ना, तो परसेंटेज वृद्धि के लिए ये देखिए कितने की वृद्धि हो रही है, तो आप Q two minus Q one करेंगे तो हमें वृद्धि मिल जाएगी, अपॉन में ओरिजिनल वाले क्यू को रखेंगे जो पहला वाला था और सौ से गुणा कर देंगे, ये परसेंटेज का फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। दोनों में कितने की वृद्धि हुई ये डिफरेंस निकाल लेंगे, अपॉन में ओरिजिनल वाली डिस्चार्ज रख करके इजीली हम यहाँ पर परसेंटेज बता सकते हैं। थोड़ा टफ था क्वेश्चन ये, अगर एग्जाम में आ जाए तो पूरे पाँच नंबर में आएगा, अटेम्प्ट कर दीजिएगा। अब आपको पीडीएफ सॉल्व करने में आसानी होगी थोड़ी सी। इन शॉर्ट में लास्ट में आपसे यही कहना चाहूँगा कि इसमें आप लोग एक तो ये चेजी का फॉर्मूला याद कर लीजिए, ये वाला चेजी का फॉर्मूला याद कर लीजिए, ठीक है, पीडीएफ में जब रिवाइज करें आप तब। दूसरा, आप इसमें अगर थ्योरी की फॉर्म में पूछ लिया जाए टिप्पणी के रूप में तो वेजिन फॉर्मूला याद कर लीजिएगा और कटर का फॉर्मूला भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है, इस तरह से। इसके बाद मैनिंग फॉर्मूला तो जरूर आपको याद करना है, मैनिंग वाला फॉर्मूला। बी का फॉर्मूला तो क्यू भी मिल जाएगा आपको, बस एरिया से मल्टीप्लाई कर देना बी के फॉर्मूले में, इस तरह से। फिर आपको जो इकोनॉमिक सेक्शन होते हैं आपके रेक्टेंगुलर सेक्शन में एरिया का फॉर्मूला, पी का फॉर्मूला याद कीजिएगा, तो क्यू आपको ऊपर वाला ही सेम फॉर्मूला है, एम आपके ऊपर वाला ही फॉर्मूला, केवल ए और पी का याद कीजिएगा। ऐसे ही ट्रिपेजॉइडल सेक्शन का बात करें तो ट्रिपेजॉइडल सेक्शन में भी पी का फॉर्मूला और ए का फॉर्मूला सिर्फ दो याद कीजिएगा, बाकी क्यू का फॉर्मूला भी सेम पीछे वाला है और एम का फॉर्मूला भी आपका सेम पीछे वाला ही रहेगा, ए अपॉन पी जो होता है, ठीक है। इस तरह से फिर क्वेश्चन है, इनको देख लीजिएगा एक बार। तो इसमें इतना ही रखते हैं बस, मैंने कोशिश की बहुत जल्दी कवर करने की, फिर भी थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा लग गया और मुझे लगता है लगभग आपका ये आधे घंटे तक लेक्चर पहुंच गया होगा। तो मिलेंगे बहुत जल्द अब किसी अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।